How to fix Pubg Not Working Server Problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों पबजी के अंदर पे यदि आपको कोई भी किसी की तरह का सर्वर का प्रॉब्लम आ जाते हैं, सर्वर काम नहीं कर रहा है, तो कैसे करके आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। ठीक है, तो उसके लिए दोस्तों आप वीडियो को जो है अंत तक देखते रहिए, जो भी सॉल्यूशन है उसको फॉलो कीजिए, प्रॉब्लम आपका डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों सर्वर का जो है काफ़ी इशू आते हैं और सर्वर का जो प्रॉब्लम है दोस्तों आपको नेटवर्क के थ्रू भी फिक्स करना होगा, साथ ही साथ आपके गेमिंग के अंदर पे भी फिक्स करना होगा, तो दोनों को मिला के फिक्स करना है। तो वीडियो को यहाँ पर अंत तक देखें, सॉल्यूशन को फॉलो करें, प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ दोस्तों यदि आपको ऑनलाइन से पैसा कमाना है तो उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है, जाके चेकआउट कर सकते हैं। और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों हमें यहाँ पर क्या करना होगा, यदि आ, काम नहीं करते आपका सर्वर, ठीक है, तो दोस्तों आप जाइए अपने मोबाइल के सेटिंग पर। सेटिंग पर जाके दोस्तों सबसे पहले dual SIM and mobile network को ओपन करें। अपना सिम को ओपन करने के बाद नेटवर्क मोड को एक बार स्विच कीजिए। तो काफ़ी ज़्यादा जो प्रॉब्लम आते हैं वो आपके नेटवर्क के वजह से ही आते हैं। तो नेटवर्क को थ्री जी या फोर जी के बिटवीन स्विच करें। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर कैरियर पर जाके नेटवर्क को ऑटोमेटिकली या फिर मैन्युअली भी सेलेक्ट कर सकते हैं इस बटन को ऑन ऑफ करके, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नेटवर्क सेटिंग को एक बार रीसेट कीजिए। उसके लिए आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाना होगा। नीचे सिस्टम मैनेजमेंट को ओपन करके यहाँ आपको और नीचे बैकअप एंड रीसेट में क्लिक करके रीसेट नेटवर्क सेटिंग कर देना है, ठीक है। तो रीसेट नेटवर्क सेटिंग पर दबा के आपको क्या करना है, सिम सेलेक्ट करना है, कौन सा सिम पे आप नेट यूज़ करते हैं, ठीक है। सिम सेलेक्ट करने के बाद नीचे में आपको रीसेट सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, उसमें टैप करने के बाद पासवर्ड वगैरह भर देना है मोबाइल का और रीसेट कर लेना है अपना नेटवर्क सेटिंग। यदि आपको रीसेट नेटवर्क सेटिंग का ऑप्शन नहीं मिल पा रहा है मोबाइल के अंदर पे, तो यहाँ टाइप करें सर्च सेटिंग के अंदर पे रीसेट नेटवर्क सेटिंग आपको मिल जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर रीसेट, तो आप देख यहाँ पर देख सकते हैं रीसेट नेटवर्क सेटिंग, ठीक है। तो डायरेक्टली यहाँ पर क्लिक करके भी आप जा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर जाना है आपका एप्लीकेशन एंड परमिशन पे। तो उसमें जाके दोस्तों ऐप मैनेजमेंट को ओपन करना है, ठीक है। App manager, app manager management, manage app, install app, ठीक है, ऐप मैनेजमेंट, वो सब आपको मिल जाएगा आपके एंड्रॉइड डिवाइस के अंदर पे।
उसके बाद दोस्तों यहाँ नीचे जाके आपको ओपन करना है आपका पबजी मोबाइल। उसको ओपन करने के बाद फोर्स स्टॉप करिए। फोर्स स्टॉप करने के बाद दोस्तों आप जाइए इंटरनल स्टोरेज पे और इसका कैश को एक बार क्लियर कर दीजिए, ठीक है। अनवांटेड कैश वगैरह वो डिलीट होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट करें। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों चेक कीजिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपका जो डिवाइस का सॉफ्टवेयर है वो अपडेट होना काफ़ी ज़रूरी है, ठीक है। यदि डिवाइस सॉफ्टवेयर यहाँ पर दोस्तों आपका अपडेट नहीं होगा तो सर्वर का इशू आता रहेगा, तो डिवाइस सॉफ्टवेयर को भी अपडेट जरूर करें, तो इससे प्रॉब्लम जो है आपको नहीं आएगा। तो बस ये सब सॉल्यूशन आपको फॉलो कर लेना है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। Thanks for watching.